Hello guys, welcome back my YouTube channel. स्वागत है, जोहार है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Bike कैसे चलाते हैं। दोस्तों आप लोग इस video में आए हो, इसका मतलब ये है कि आप लोग फ्रेशर हो, नए हो, Bike के बारे में कुछ नहीं जानकारी रखते हो और आप Bike सीखने के उद्देश्य से इस video में आए हैं। तो आप इस video को एंड तक पूरा ज़रूर देखिए। मैं आपको guarantee देता हूँ आप Bike चलाना सीख जाओगे। ये जो मेरा भाई है ये भी Bike चलाना नहीं जानता है और आप भी इसी के समान हो, आप भी नहीं जानते हो Bike चलाना। तो मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि Bike कैसे चलाते हैं और मैं आपको Bike चलाना सिखाऊंगा, पूरा बारीकी से आपको जानकारी दूंगा, नॉलेज दूंगा। चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं video को स्टार्ट। पूरा video जरूर देखिएगा।
दोस्तों अभी फ़िलहाल आप लोग नए हो और आपको गाड़ी के बारे में कुछ जानकारी नहीं है, तो सबसे पहले मैं कुछ जानकारी देता हूँ। ये है कि आपको की यहाँ पे डालना है गाइस और इसे मूव करना है। जैसे आप घुमाएंगे ऑन हो जाता है मीटर। और इसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए सबसे पहले एक मीटर है, ये हमें स्पीड दिखाता है हमारी गाड़ी कितनी स्पीड में चल रही है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखिए ये है इंडिकेटर्स के सिग्नल और यहाँ पे गाइज स्टैंड लाइट आपको दिखाई पड़ रहा होगा और यह हाई बीम लो बीम का लाइट है जो कि आपका फ्रंट का हेडलैम्प है वो लाइट है। दोस्तों ये जो ग्रीन कलर का आप एन दे, देख रहे हैं ये है न्यूट्रल का लाइट। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फ्यूल मीटर मिलेगा और इस तरह से कुछ दिखता है, तो आपको इस चीज़ को भी अच्छे से समझना है दोस्तों। दोस्तों गाड़ी के हैंडल में कुछ कंट्रोलर्स आपको दिखाई पड़ेंगे। दोस्तों आप कोई सा भी Bike अगर चलाना सीख रहे हैं तो आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपका जो दायां हाथ है उससे आप हमेशा फ्रंट व्हील का ब्रेक कंट्रोल करेंगे और एक्सेलेटर कंट्रोल करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप अपने बाएं हाथ से क्लच को कंट्रोल करेंगे। पीछे का पहिया कंट्रोल करने के लिए आपके राइट साइड में ब्रेक पैड है। अपने राइट लेग का इस्तेमाल करते हुए इसे कंट्रोल करना है। दोस्तों आप अपने राइट हैंड में एक बटन देखेंगे, ये बटन कहलाता है सेल्फ। जब आप इस बटन को प्रेस करते हैं तो गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। दोस्तों ये है किक, गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए इसे प्रयोग में लाया जाता है। इसे स्टार्ट करने के लिए पैर से झटका लगाया जाता है। मैं जैसे ही पैर से दाब लगाऊंगा गाड़ी हो जाएगी स्टार्ट।
दोस्तों ये देखिए ये है गियर, और गियर आपको कैसे लगाना है मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ। बहुत सी गाड़ियों में अलग सिस्टम का रहता है, लेकिन ये जो गाड़ी है इस पर दूसरी सिस्टम का, तो मैं इसी से आपको समझाऊंगा। गाइस यहाँ सबसे पहले आप देखिए, जब न्यूट्रल पे गाड़ी रहेगी, फिलहाल अभी मेरी गाड़ी न्यूट्रल पे, मैं दिखा दूँ यहाँ पे लाइट जल रहा है, तो न्यूट्रल पे जब गाड़ी रहती है तो यहाँ पे गियर वगैरह कुछ नहीं लगेंगे, ठीक है, ये फ्री आपको लगेगा। और अगर आपको गियर लगाना है, फर्स्ट गियर आपको लगाना है तो आपको इस तरफ इस तरफ से दाबना होगा।
एक गियर, दो गियर, तीन गियर, चार गियर, और फिर से आपको वापस आना है, फिर से इसको दाबना होगा, एक गियर, दो गियर, इससे आपको गियर कम करना होगा। तो इस तरह से आप गियर लगा सकते हैं।
दोस्तों आपको एक विशेष बात का ध्यान रखना है, आप जब भी गाड़ी स्टार्ट कीजिए गाड़ी न्यूट्रल पे होना चाहिए। आपको चेक करके देखना है कि गाड़ी न्यूट्रल पे है या नहीं। गाड़ी न्यूट्रल पे है या नहीं इसे चेक करने का एक सबसे आसान तरीका है, आप गाड़ी के डैशबोर्ड में देखिए, न्यूट्रल वाला लाइट ऑन रहेगा तो गाड़ी न्यूट्रल पे रहेगा। दोस्तों इस विषय पे आपको बहुत ही बारीकी से ध्यान रखना है, क्योंकि गाइस अगर गाड़ी गियर पे रहेगा और ऐसे कंडीशन पे हम गाड़ी स्टार्ट कर देंगे और अगर अचानक से एक्सेलेटर ले लेते हैं गाइस, ठीक है, तो हो सकता है कि हमारा गाड़ी अनबैलेंस हो और कोई भी हादसा भी हो सकता है दोस्तों। गाड़ी गिर सकती है, आपको चोट लग सकती है, आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसलिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इस चीज़ को आपको समझना है। मैं एक और तरीका आपको बताऊंगा जिससे आप चेक करके जान सकते हैं गाड़ी न्यूट्रल पे है या नहीं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। दोस्तों गाड़ी न्यूट्रल पे है या नहीं इसे चेक करने का एक और तरीका है। आप अपने किक को इस तरह से पुश कीजिए, जब आपका किक पूरा फ्री लगेगा तो आप समझिए कि गाड़ी न्यूट्रल पे है। अगर गाड़ी गियर पे रहती है तो गाड़ी आगे की ओर झटके से बढ़ेगी। देखिए जैसे मैं किक मार रहा हूँ और गाड़ी बढ़ रही है। और एक महत्वपूर्ण बात, जब भी आप गाड़ी में गियर लगाएं आपको क्लच का इस्तेमाल करना है, तभी आपको गियर लगाना है। दोस्तों जब भी आप गाड़ी स्टार्ट करें पहले क्लच को दाबें, उसके बाद ही गाड़ी स्टार्ट करें। जो जो बातें मैंने आपको बताई सेम वही बातें मैंने अपने भाई को भी सिखा दिया है। अब वो गाड़ी स्टार्ट करेगा और गाड़ी चलाएगा। ये अभी गियर डाला और गियर डालने के बाद अचानक से क्लच दिया छोड़, तो दोस्तों गाड़ी हो गई झटके से बंद। अब फिर से ट्राई करके देख रहा है, तो न्यूट्रल पे किया और गाड़ी अभी करेगा स्टार्ट। अचानक आप क्लच छोड़िएगा फिर हो जाएगा गाड़ी बंद। तो इसी चीज़ को आपको समझना है, क्लच का यूज कैसे करें, और इस चीज़ का आपको प्रैक्टिस करना है बार बार। आइए मैं आपको बताता हूँ आपको कैसे प्रैक्टिस करना है। दोस्तों आपको क्लच एकदम आहिस्ते आहिस्ते छोड़ना है, एकदम धीरे धीरे छोड़ना है और एकदम झटका से नहीं छोड़ना है। हल्का हल्का आपको क्लच छोड़ना है और हल्का हल्का एक्सेलेटर भी देना है। ये देखिए दोस्तों मैं हल्का हल्का क्लच छोड़ रहा हूँ और गाड़ी अभी मूव करेगा। देखिए हल्का हल्का क्लच छोड़ रहा हूँ, हल्का हल्का एकदम एक्सेलेटर ले रहा हूँ, एकदम हल्का हल्का, और ये गाड़ी जो है चलने लगी। देखिए बिना किसी परेशानी के, बिना किसी दिक्कत के गाड़ी चलने लगी है और कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं फिर से अपने भाई को गाड़ी दे रहा हूँ। अब देखते हैं मेरा भाई गाड़ी चला पाता है या नहीं।
गाड़ी चलाना तो आपको इसी तरह चलाओ चलाओ, पैर नहीं रखो, पैर नहीं रखो।
सो भाई मैंने आपको live proof करके दिखाया कि मेरा भाई गाड़ी चलाना सीख चुका है और मैंने इसे बार बार प्रैक्टिस करवाया है और यह काफ़ी अच्छे से अब गाड़ी चलाना सीख चुका है। सो दोस्तों, आपने भी वीडियो पूरा देखा और आशा है आप भी वीडियो से संतुष्ट हुए होंगे और आपके अंदर से भी बहुत सारा डर जो होगा वो निकल गया होगा। और अगर आप इस वीडियो को देखने के बाद गाड़ी चलाते हैं तो मैं गारंटी देता हूँ आप गाड़ी चला पाओगे।